और अगर आपके जानने वाले कोई भी लोग इधर उधर लगता है NEET की तैयारी कर रहे हैं, उनका जूनियर है इसमें आने वाला, तो उसको शेयर भी करो। इसको शेयर किसी भी ग्रुप में आप शेयर में डाल दो, दो चार लोगों को देखेंगे तो उनका भला ही होगा, क्योंकि ये मैं सबके लिए बता रहा हूँ। अगर आप किसी स्टूडेंट ग्रुप में हो जहाँ पे NEET एस्पिरेंट्स हैं, कोई टेलीग्राम ग्रुप में हो जहाँ पे NEET एस्पिरेंट है, तो इस वीडियो को जरूर डालो। सो हेलो एवरीवन, आज का वीडियो 39 डेज बचे हुए हैं, उसका वीडियो है NEET 2024 एग्जाम के। फिफ्थ मई को आपका एग्जाम है। आज हम लोग बैठे हुए हैं twenty six of twenty six of March. तो अगर हम बात करें कि अब क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, कैसी आपकी तैयारी चल रही है, तो भाई देखो तीन भागों में बटे हुए स्टूडेंट्स हैं। इस टाइम पूरे इंडिया में तीन भागों में बटे हुए स्टूडेंट्स हैं जो NEET के एस्पिरेंट्स हैं। एक वो है जो काफ़ी हद तक श्योर है उनका सिलेक्शन हो जाएगा। एक ऐसा है कि जो बॉर्डर पे है उनका कभी-कभी किसी टेस्ट के रिजल्ट को देख के उनको लगता है कि उनका सिलेक्शन हो जाएगा, अगले ही पल किसी और टेस्ट के रिजल्ट को देखते हैं तो वो थोड़े डिसअपॉइंटेड हो जाते हैं, उन्हें लगता है उनका नहीं होगा। तीसरी कैटेगरी वो है जो बिल्कुल क्लियर है उनका नहीं होगा, लेकिन वो लगे हुए हैं सिर्फ दिखाने के लिए अपने पेरेंट्स को और अपने you know core group को या घर वालों को, टीचर्स को। ऐसी कैटेगरी है। तो तीसरी कैटेगरी में कई लोग टेस्ट देना बंद कर चुके हैं। कई लोगों को लग रहा है कि यार किसके सर ये ठीकरा फोड़ा जाए, कहाँ मेरी गलती हुई, जो ऑनेस्ट बच्चे हैं। आ, हर कैटेगरी में कुछ ऑनेस्ट बच्चे भी हैं, कुछ थोड़े डिसऑनेस्ट भी हैं। अब हमें ये सब क्या है क्या नहीं इसकी बात नहीं करनी है, लेकिन मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि अगर आ, सांप निकल जाए और आप उसके लकीर को पीटो, मतलब वो जहां निशान बना के गया उस निशान को पीटो तो कुछ नहीं होता। फसल सूख जाए, बारिश कुछ भी हो जाए, कुछ नहीं हो सकता। पेड़ सूख गया, आप उसके जो जड़ है उसमें पानी दे रहे हो, कुछ होगा क्या? एक कहावत भी है, अब पछताए क्या होत है जब चिड़िया चुग गई खेत। तो ये आपके साथ ना हो, इसी के लिए तो मैं वीडियो बनाता हूँ, रिकॉल करवाता हूँ, आपको बताता रहता हूँ। सो वेलकम आपका। मेरा मैं Mishra_Sir हूँ। मेरा नाम वैसे डी के मिश्रा है, लेकिन Mishra_Sir के नाम से मेरा ये चैनल है और मैं सेवन पी एम पे आप लोग को वीडियो आपको लोग के लिए लेके आता हूँ, जिसमें मैं कोशिश करता हूँ कि उन सारे छोटी-छोटी बातों को मैं एड्रेस करूँ, बताऊँ आपको, जो नॉर्मल रूटीन में आपके साथ आप इनकाउंटर होते हैं उन सारी चीज़ों से। तो आज का जो टॉपिक है वो ये है कि कैसे हम अपनी स्ट्रेटजी को आगे बढ़ा के, जो मेरा test series है, in fact let me show you also, ये जो मेरा test series है जो मैंने 999 रुपीज़ में दिया है, आ, ये पैकेट हो गया। मैंने प्रॉमिस 27 को कुरियर कराने को बोला था, तो कल ही होगा, क्योंकि आज पैकेट को बनाने में बहुत टीम लगी हुई थी और पूरी टीम आ, एक तरह से कर नहीं पाई। 60 से ज़्यादा बच्चों ने इसका फॉर्म फिल किया है। ये कुल मिला के देखो, ये, ये छोटे-छोटे टेस्ट है, कुल मिला के ये, ये, ये पूरा ये थिकनेस है। इसमें ऐसे ऐसे टेस्ट हैं। एक टेस्ट मैं अगर निकाल के देखूं, तो आपको दिखाता हूँ, जैसे ये कोई टेस्ट है, ऐसे ये एक टेस्ट है, ये दूसरा टेस्ट है, ये तीसरा टेस्ट है, ऐसे करके ये सारे टेस्ट आपको मिलेंगे इसके अंदर। कुल मिला के तीस टेस्ट आपको मिलेंगे और आपके घर पे जाएंगे। कल से डिस्पैच करना स्टार्ट करूंगा। जितने लोग Dehradun के हैं वो आके यहीं से ले सकते हैं, आ, मेरे यहाँ से सेंटर से राजपुर रोड पे। जो आसपास के दूर के हैं उनको तो कुरियर कराऊंगा ही। चलिए स्ट्रेटजी पे आ जाते हैं। स्ट्रेटजी टेस्ट को लेके भी है, स्ट्रेटजी बिना टेस्ट के साथ भी है। हर किसी को भी जो भी सीरियस एस्पिरेंट्स है, पूरे पूरे अप्रैल में कम से कम दस मॉक टेस्ट लिखना है। दस मॉक टेस्ट, कितने? दस मॉक टेस्ट। वर्स्ट केस में भी पांच मॉक टेस्ट तो लिखना ही लिखना है। मान ली प्रिपरेशन नहीं हुआ, कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, मन नहीं कर रहा है, पढ़ने में ज़्यादा समय दे रहे हैं, बहुत ऑनेस्ट है, अच्छी चल रही है पढ़ाई, तो भी पांच टेस्ट। उसके बाद कम से कम मेरा मानना दस टेस्ट। अब दस टेस्ट आपके पास नहीं है, ये अगर आपने लिया तो ये तो तीस टेस्ट होगा, इसमें दस मॉक हैं, दस ग्यारहवीं के हैं, दस बारहवीं के हैं, तो बहुत अच्छा ये सीरीज हो सकता है। हर दिन एक क्वेश्चन, कुल मिला के तीस दिन में आप दो सौ क्वेश्चन हर दिन छः हज़ार क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर लेते हो। दूसरी बात है, अगर आप पहली कैटेगरी में फॉल कर रहे हो और आपको लगता है आपका सिलेक्शन हो जाएगा, तो जब आप इस कैटेगरी में हो तो क्यों नहीं आप ये सोचो कि मैं मौलाना आज़ाद MedicalCollege में पढ़ लूँ, मैं एम्स में पढ़ लूँ, मैं बी एच यू में पढ़ लूँ, मैं किसी बहुत अच्छे एस एन MedicalCollege आगरा में पढ़ लूँ, के जी एम यू लखनऊ में पढ़ लूँ, पी जी आई या कहीं भी अच्छे इस, इस कॉलेज में पढ़ लूँ, जिस भी स्टेट से हो वहाँ के टॉप के कॉलेज में पढ़ लूँ। क्यों ऐसा इसलिए आपको सोचना पड़ेगा क्योंकि आपका लगभग लगभग सिलेक्शन पक्का, आप छः सौ तीस चालीस से ऊपर स्कोर कर रहे हो। अब आपको अगला जो जंप मारना है पचास नंबर साठ नंबर का जंप मारना है। छः सौ अस्सी, छः सौ नब्बे, सात सौ टच करते ही आप टॉप टेन के रैंकिंग वाला कोई भी कॉलेज ले सकते हो। अब पचास नंबर का जंप करना छः सौ तीस चालीस के ऊपर थोड़ा मुश्किल टास्क होता है। It's really very tough, but you have still more than thirty nine, thirty seven days. Thirty nine days होने के बाद अगर ये ना कर पाओ और आज आप छः सौ तीस से बैठे हो तो really you are going to miss something. आप एक अचीवर बनने से रह जाओगे। देखो, सिलेक्शन होना अपने आप अचीवर है, आप हैं, क्योंकि आप पच्चीस लाख चौबीस लाख बच्चों में लेके आएंगे रैंक दस हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार, और अगर छः सौ तीस चालीस है तो बहुत अच्छी रैंक है आपकी। उसके बाद भी अगर आप पचास नंबर अगले तीस चालीस दिन में नहीं बढ़ा पाओ तो क्या कर रहे हो यार, सोचना इस बात को। सिमिलरली जो बॉर्डर लाइन वाले स्टूडेंट है, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बोला कि सांप चला जाए लकीर को मारते रहिए, कुछ नहीं होगा, सांप को पता भी नहीं चलेगा। फसल सूख जाए, बारिश हो जाए, क्या फर्क पड़ता है, फसल दोबारा नहीं उग सकती। पेड़ कट जाए, आप जड़ में पानी डालिए, दोबारा नहीं हो सकता। आप बड़े सारे वहां पे ऑब्स्टेकल लगा दीजिए, फसल को चिड़िया चुग गई, अब बचेगा नहीं। तो जो चीज़ एक बार निकल जाएगी वो हाथ से, वो आपके पास दोबारा नहीं आएगी।
दोबारा अगले साल आएगी, तब तक पता नहीं क्या सर्कमस्टेंसेस होगा, क्या कैसा चमत्कार होगा कि आपका हो ही जाए, इस साल नहीं हुआ तो। तो आप अपनी जी जान लगा के जुट जाइए, एक परसेंट भी नेगेटिविटी मत लाइए, क्योंकि आपने अगर आप बॉर्डर लाइन पे हो, कभी 500 स्कोर करते हो, कभी 430 करते हो, कभी 540 कर लेते हो, कभी 390 रह जाता है, कभी से 600 भी हो जाता है, तो आप एक अच्छे स्टूडेंट हो, परफॉर्मर हो। It's a matter of doubt की matter of some you know confusion जहाँ से आपको दिक्कत हो रही है, वही आपको पहचानने की ज़रूरत है। और इसके लिए मैं फर्स्ट ऑफ अप्रैल से फिजिक्स की क्लास लेके आ रहा हूँ, जहाँ पे मैं पक्का दावे के साथ कहता हूँ कि मेरी पूरी कोशिश होगी कि 150 से लेके 180 मार्क्स तक हर बच्चे को दिलवाया जाए। और उसके लिए सेशन कैसा होगा, कैसा हो, फ्री होगा, कोई भी पैसा नहीं लगेगा। और हर सेशन के बाद एक नोट्स आपको जो मैं लिखवाऊंगा वो टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा। तो ये काफ़ी अच्छा होने वाला, आप ज़रूर ज्वाइन करना। अब आ जाते हैं तीसरी कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए। तीसरी कैटेगरी जो उनको लग रहा है उनका सिलेक्शन नहीं होगा, वो केवल दिखाने के लिए, अपने पेरेंट को समझाने के लिए, बताने के लिए वो केवल और केवल अपनी तैयारी को जारी रखे हुए हैं। तो ऐसे लोगों को मेरा मैसेज है कि देखो यार, सिलेक्शन होना ना होना कई बार अपने हाथ में नहीं होता है, लेकिन जो एफर्ट होता है वो अपने हाथ में होता है। हमारा एफर्ट कभी भी फ्यूचर में हमारे अवसाद यानी हमारे अफसोस का, हमारे डिप्रेशन का एक रीजन नहीं होना चाहिए। अगर आपने बहुत अच्छी मेहनत कर ली तो फ्यूचर में कभी आपको ये नहीं लगेगा कि यार मैंने कम मेहनत की, कभी आपको ये नहीं लगेगा कि काश अगर हमने मेहनत कर लिया होता तो आज हमारे दिन अच्छे होते। क्योंकि जितने भी स्ट्रगलिंग लोग देखते हो, जितने भी परेशान लोग देखते हो, ये कहीं ना कहीं अपने कॉलेज और स्कूल के टाइम में लापरवाह लोग होते हैं, कुछ एक्सेप्शन को छोड़ के। तो जब लापरवाह लोगों का दुर्दशा और बहुत अच्छे दिन आप नहीं देखते हो तो आपका आगे आने वाला दिन भी कुछ बुरा हो सकता है, या शायद उतना अच्छा ना हो जितना आप डिजर्व करते हो। तो अपने डिजर्वेंस को पाने के लिए, अपने डिजर्वेंस को देखने के लिए, अपने मैक्सिमम पोटेंशियल, फिजिक्स का टर्म यूज़ कर रहा हूँ, मैक्सिमम पोटेंशियल पे काम करो कि इससे ज़्यादा तो आप कर ही नहीं सकते। यानी ऑप्टिमम लेवल पे आपकी परफॉर्मेंस होनी चाहिए, एफिशिएंसी होनी चाहिए। अगर ऐसा आप करते हो तो विश्वास मानो, कॉन्फिडेंस मिलेगा, भले सिलेक्शन ना मिले, एक ज़बरदस्त आत्मविश्वास होगा, सीट MBBS का मिले ना मिले। भले ही आप डिजर्व करते हो प्राइवेट कॉलेज, भले ही आप डिजर्व करते हो कोई फॉरेन में जाके पढ़ना, लेकिन फिर भी बेटा अपने आप से जो सिलेक्शन होता है ना, उसकी बात ही कुछ और होती है। So it was small video for all of you. Channel को सब्सक्राइब कर लिया होगा, बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं किया तो प्लीज़ कर देना, लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करो। और अगर आपके जानने वाले कोई भी लोग इधर उधर लगता है NEET की तैयारी कर रहे हैं, उनका जूनियर है इसमें आने वाला, तो उसको शेयर भी करो। इसको शेयर किसी भी ग्रुप में आप शेयर में डाल दो, दो चार लोगों को देखेंगे तो उनका भला ही होगा। क्योंकि ये मैं सबके लिए बता रहा हूँ। अगर आप किसी स्टूडेंट ग्रुप में हो जहाँ पे NEET एस्पिरेंट्स हैं, कोई टेलीग्राम ग्रुप में हो जहाँ पे NEET एस्पिरेंट है, तो इस वीडियो को जरूर डालो। Thank you, thank you very very much, bye bye, take care.